नमस्कार, Alive twenty four News में एक बार फिर से आपका स्वागत है। मैं हूं राजन सिंह। देश के कानून व्यवस्था पर फिर से एक बार सवाल उठता है। देश के वो सारे कानून व्यवस्था की जो सरकार दावे पेश करती थी वो सारे यहाँ पर फेल होते हुए नजर आ रहे हैं। जी हाँ, हम आपको बता दें कि शुक्रवार को जिस तरह से एक देश में हिला देने वाली खबर आई, निर्भया जैसे कांड को फिर से दोहराया गया देश में, यह अपने आप में शर्म की बात है कि किस तरह का कानून व्यवस्था अपने देश में है कि अपराधी अपराध करते समय उसे जरा सा भी कानून व्यवस्था का खौफ नहीं दिखता है। जी हां, हमको बता दें कि खबर हैदराबाद की है, जहां एक महिला रास्ते में स्कूटी खराब होने के कारण कुछ दरिंदगों के बीच फंस जाती है, जहां वो भागने की पूरी कोशिश करती है लेकिन उसको नाकामयाबी मिलती है। दरिंदे उसे धर दबोचते हैं और दबोचने के बाद उससे सामूहिक बलात्कार करते हैं। इसके बाद से उसे जिंदा जला देते हैं सड़क के किनारे। अब यह भी सवाल उठता है, क्या सड़क के किनारे जब इस तरह से दुष्कर्म करते हुए इतने बड़े घटना को अंजाम जब दरिंदे दे रहे थे तो क्या वहां से राहगीर नहीं गुजर रहे थे? क्या पुलिस की जो एक कानून व्यवस्था की गई है कि हर चौराहे और हर सड़कों से कानून की जो एक व्यवस्था मजबूत की गई है, जैसे कि माना जाता है कि डायल हंड्रेड की गाड़ी, पुलिस की गाड़ी लगातार हर सड़क का एक पेट्रोलिंग करते हुए नजर आती है, क्या उस समय कोई गाड़ी पेट्रोलिंग करते हुए क्यों नहीं नजर आई? इतने बड़े हादसे के बाद फिर से वही चीज़ें सामने आएंगी, सोशल मीडिया पर कमेंट होंगे और सोशल मीडिया पे गुहार लगाए जाएंगे। लेकिन हम आपको बता दें कि अगर सोशल मीडिया से इन सब चीज़ों पर अगर कहीं ना कहीं फ़र्क पड़ता तो पड़ गया रहता। अब सवाल ये जाहिर सी बात है कि सवाल ये अपने आप में बड़ा उठ रहा है कि कानून व्यवस्था क्यों नहीं इतनी मजबूत की गई है कि इस तरह के घटना कहीं पर ना हो, और ख़ास करके यह घटना तो एक सड़क के किनारे होता है जहां पर कोई ऐसी बात सामने नहीं आती है कि सुनसान जगह था या जंगल का वो रास्ता था। हम आपको बता दें कि ये सड़क का हादसा है जहां पर दिखाया जा रहा है साफ कि एक हाईवे है और हाईवे के किनारे दुष्कर्म करके इस महिला को पहले जला दिया जाता है और फिर इसके बाद से वहां पर कोई भी एक्टिविटी नहीं दिखती है, ना ही वहां पर किसी का आना जाना दिखता है और ना ही वहां पे पेट्रोलिंग करते हुए पुलिस की गाड़ी दिखती है। इस एक हादसे ने एक बार फिर से निर्भया की याद दिला दी। सवाल यह भी है कि क्या रेप करके मौत के घाट उतार देना ही मर्दानगी है? क्या राहगीरों की निगाह इस पर नहीं पड़ी? अगर पड़ी तो विरोध क्यों नहीं किया?
और अगर नहीं पड़ी तो फिर हैदराबाद स्मार्ट सिटी कैसे है? बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए Alive twenty four news. जल्द ही मिलेंगे एक फिर बड़ी खबर के साथ।
देश और दुनिया की सबसे पहले खबर पाने के लिए हमारे Alive twenty four news channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।